Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homoeopathy. आज की इस वीडियो में अगेन एक चाइल्ड रेमेडी के बारे में बात करेंगे, कैमोमिला, जिसका कॉमन नेम होता है मैट्रिकेरिया कैमोमिला। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन है। Most importantly in case of kids ये बहुत अच्छी दवा होती है। बड़ों के भी कुछ इंपॉर्टेंट सिम्टम्स में ये काम आती है। सारा डिटेल हम जानेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले हम बात करते हैं कैमोमिला की इंडिकेशंस क्या होते हैं। जो कैमोमिला नाम की दवा है ये एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट दवा है। स्पेशली उन सभी घरों में ये दवा होनी चाहिए जहाँ पर छोटे बच्चे होते हैं। 10 से 12 साल तक के बच्चों के लिए भी ये दवा काफ़ी इंपॉर्टेंट है। न्यू बॉर्न से लेकर 10 से 12 साल तक के बच्चों के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी दवा है। इंडिकेशंस की अगर हम बात करें तो ये दवा दिया जाता है माइंड के सिम्टम्स के ऊपर, अगर मेंटल इश्यूज आ रहे हैं, बिहेवियरल इश्यूज आ रहे हैं, पेट से संबंधित प्रॉब्लम्स हो रही हैं, दांत में प्रॉब्लम हो रही है, या दांत निकलने के टाइम पे पेट खराब हो जा रहा है, इन सारे सिम्टम्स में ये दवा दी जाती है। सब कुछ हम डिटेल में जानेंगे। सबसे पहले हम जानते हैं ये दवा का सोर्स क्या होता है। तो मैट्रिकेरिया कैमोमिला यानी एक एक वाइल्ड पौधा होता है, एक जंगली पौधा होता है जो आपकी उगाई हुई फसलों के बीच में उग जाता है। जैसे वीट या पैडी यानी गेहूं और धान की जो खेती होती है उसके बीच में ये पौधा अपने आप उग जाता है, जिसके कारण जो किसान होते हैं उनको बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन, उनको बहुत ज़्यादा गुस्सा या बहुत ज़्यादा असहाय सा महसूस करते हैं, क्योंकि उनको बहुत ज़्यादा छटाई वटाई करनी पड़ती है सो that कि उनकी जो पैडी है, उनका जो वीट का खेती है वो सेफ रहे। उसी तरह से ये दवा दिया जाता है एंगर, मिजरेबल कंडीशन, रेस्टलेसनेस या बहुत ज़्यादा टेम्परामेंट लूज करने वाले पेशेंट्स को, ऐसे बच्चों को। ऐसे बच्चे जो बहुत ज़्यादा इरिटेटेड रहते हैं, बहुत गुस्से में रहते हैं, उनसे कोई भी एक चीज़ आप सिविलाइज्ड तरीके से पूछ नहीं सकते हैं। जैसे ये पौधा बिना किसी मतलब के वो उग जाता है, बिना कोई कारण के उसको उठा करके फेंकना पड़ता है। वैसे ही ये जो बच्चे होते हैं बिना मतलब के जो है गुस्सा करते हैं, बिना मतलब के उनकी डिमांड्स होती हैं, उनका कोई रीज़न आप नहीं समझ पाएंगे कि क्यों ये बच्चा इतना चिड़चिड़ा है, क्यों बच्चा इतना गुस्सा रहता है। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जिनको आप देखते हैं तो आपको पता लगता है कि यार ये तो बच्चा बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा रहता है, पूरे दिन अपनी मम्मी के आगे पीछे आगे पीछे घूमता रहता है, आ, कोई भी काम मदर को करने नहीं देता है, ये मम्मा इधर गई तो उधर, उधर गई तो उधर, पीछे पीछे पल्लू पकड़ के वो घूमता रहता है। और जैसे ही मम्मा ने उसको गोद में ले लिया, वो बिल्कुल शांत, वो इतना शांत जैसे उसको कुछ हुआ ही नहीं था, जैसे कोई शिकायत नहीं थी उसको। ऐसे बच्चों के लिए दी जाती है कैमोमिला। कैमोमिला को ट्रायो ऑफ पेन भी बोला जाता है, यानी कि ये बहुत ही ज़्यादा तेज़ दर्द की भी बहुत अच्छी दवा है। दर्द के केस में ये पेट दर्द, ये दांत के दर्द में भी दी जाती है।
कैमोमिला में दांत के दर्द की बात करते हैं। इसमें जो दांत का दर्द होता है, कोई भी गर्म चीज़ लेने से परेशानी इसमें बढ़ जाती है। हर एक symptoms in case of chamomilla बढ़ जाते हैं शाम के समय और गर्म जगह पर, गर्म कमरे में, मतलब बंद कमरे में अगर चले गए वहाँ से दिक्कत हो जाती है। गर्म चीज़ खाने से, गर्म चीज़ पीने से तकलीफ बढ़ जाती है। ठंडी हवा में जाने से उसको अच्छा लगता है। तो अगर बच्चा बहुत सारी चीज़ों में, गोद में लेने में या बाहर जाने में बेटर फील करता है, उसको कोई समस्या नहीं रहती है, तभी भी कैमोमिला एक बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन हो जाती है। जो कैमोमिला का सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है क्लिनिकल फील्ड्स में वो होता है अगर बच्चे का टीथ निकलने का टाइम है लेकिन बहुत ज़्यादा उसको लूज मोशन हो रहे हैं। जो लूज मोशन हो रहे हैं बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा फाउल स्मेलिंग है, बहुत ही ज़्यादा ऑफेंसिव है, गैस के साथ वो लूज मोशन हो रहे हैं, उसका कलर ग्रीनिश कलर का हो रहा है, जैसे लग रहा है कि अनडाइजेस्टेड फूड रहता है, जैसे लगता है जो पालक है उसको पानी में मिला करके घोल दिया जाए, इस तरह का उसका स्टूल रहता है, अनडाइजेस्टेड पूरा बच्चा पूरा पूरा डायपर भर देता है अनडाइजेस्टेड फूड से। तो जिन बच्चों के अंदर डेंटिशन के दौरान ग्रीन कलर का स्टूल होता हो, ग्रीन कलर की पॉटी होती हो, उनको ये दवा देने से उनको डेंटिशन में भी ईजी होता है और उनको लूज मोशन भी ठीक हो जाता है। डेंटिशन के समय बच्चे को बहुत ज़्यादा इरिटेशन लगती है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा रहता है बच्चा, उसका एक गाल लाल और एक गाल पीला रहता है, जो गाल है मतलब उसका ब्लड सर्कुलेशन एकदम डिस्टर्ब्ड रहता है, बच्चा देखने में हमेशा एकदम चिढ़ा हुआ सा लगता है। उसकी तरफ अगर आप देख लेंगे तभी भी आपको एक अच्छा, एक रिस्पेक्टफुल, एक सिविलाइज्ड लुक नहीं देता है। अगर आपने उस, उसको स्माइल करके देखा तो आपको वापस कभी भी स्माइल नहीं मिलती है। बच्चे दूसरी तरफ मुंह कर देते हैं या बहुत अजीब सा लुक देते हैं या अपनी मम्मी के पास चले जाते हैं। तो ये जो कंडीशन होती है, ऐसे बच्चे हर एक समय कुछ न कुछ डिमांड करते रहते हैं, कभी ये चाहिए कभी वो चाहिए। अब ये डिमांड तो सभी बच्चों में होती है, लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जो किसी भी डिमांड से खुश नहीं होते हैं। ये चाहिए तो वो दिया, नहीं तो फिर वो चाहिए, वो भी दे दिया, फिर और चाहिए, तो डिमांड्स उनकी बढ़ती रहती हैं। They are never never happy और हमेशा चिड़चिड़े रहते हैं। बहुत ज़्यादा गुस्से वाले बच्चे भी होते हैं, हमेशा एकदम अजीब सा फेस बना कर रखते हैं, लगता है कि इतने छोटे बच्चे के अंदर इतना ज़्यादा गुस्सा कैसे आ गया। स्पेशली ये मेडिसिन इंडिकेटेड होती है ऐसे बच्चों के केस में जिसमें फीडिंग करने के दौरान माँ को बहुत तेज गुस्सा आया और बच्चे के पेट में दर्द होना शुरू हो गया। ऐसा कहते हैं माँ और बच्चे का एक बहुत ही बड़ा, बहुत ही इम्पॉर्टेंट इमोशनल बॉन्ड होता है। जब वो बच्चे को फीड कर रही होती है तो एक सिर्फ फिजिकल टच नहीं होता है, ये एक इमोशनल टच भी होता है। तो अगर आप बच्चे को फीड कर रहे हैं तो उसमें आपका मेंटली खुश होना या पॉजिटिव महसूस करना, स्पिरिचुअली हाई महसूस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप गुस्से में बच्चे को फीड करते हैं तो आपका वो नेगेटिव इमोशन बच्चे के अंदर भी जा सकता है, जो बच्चे को पेट में दर्द दे सकता है या कोई और समस्या भी दे सकता है। तो इसीलिए बच्चे को फीड करते समय हमेशा एक खुश रहने की कोशिश करें, या अगर आपका मूड अच्छा नहीं है तो उस समय बच्चे को फीड नहीं करें। ये निगेटिव इमोशन बच्चे के अंदर जाकर के दूसरी कंप्लेंट्स पैदा कर सकता है। तो ये बच्चे भी बहुत ज़्यादा गुस्से वाले होते हैं। अगर मदर को गुस्सा है तो बच्चे को भी गुस्सा आता ही है।
इसके अलावा ये दवा का बहुत अच्छा प्रयोग रहता है ऐसे केसेस में जहाँ पर बच्चे को रात रात भर इरिटेशन रहती हो, रात रात भर बच्चा अच्छे से सो नहीं पाता हो, रात भर जगता हो, आ, सुलाने के समय उसको तरह तरह की तकलीफें होनी शुरू हो जाएं और साथ के साथ उसको चेस्ट में ज़्यादातर इश्यूज रहते हैं। आ, ऐसे बच्चे जो न्यू बॉर्न बेबीज़ हैं जिनको चेस्ट में बहुत ज़्यादा टेंडरनेस लगती हो, जब बच्चे पैदा होते हैं तो उनके ब्रेस्ट ग्लैंड्स थोड़े से एक्टिवेटेड रहते हैं, उसमें से मिल्क डिस्चार्ज भी हो सकता है, तो उस केस में भी ये दवा काम आती है। और साथ में अगर ब्रेस्ट एरिया पे बहुत ज़्यादा टेंडरनेस है, बच्चा वहाँ पे छूने ही नहीं देता है, और सिर्फ ब्रेस्ट एरिया नहीं, उसका स्कैल्प, उसकी स्किन बहुत ज़्यादा टेंडर रहती है, बच्चे स्कैल्प को बिल्कुल छूने नहीं देते, आप उनको हाथ नहीं लगा सकते हैं, तो मेंटली और फिजिकली वो बहुत ज़्यादा टची होते हैं। आ, बच्चे को अगर सोचो कि थोड़ा सा मसाज कर देते हो, हेड मसाज, तो बच्चे आपको छूने भी नहीं देते हैं, इवन पेरेंट्स को भी नहीं छूने देते हैं। तो इन कंडीशंस में भी कैमोमिला काम आती है। तो कैमोमिला हाईली एंग्री बच्चों के लिए, हाईली इरिटेटेड बच्चों के लिए और ड्यूरिंग द डेंटिशन ये दवा काफ़ी ज़्यादा यूज़ होती है। बच्चों के अगर दांत में दर्द हो रहा है तो सिंगल एक डोज अगर आप कैमोमिला के दे देंगे तो दांत का दर्द भी उनका ठीक हो जाता है। तो ये जो होम्योपैथिक मेडिसिन होती है मेंटली काम बच्चों को बिल्कुल नहीं दी जा सकती है। ऐसे बच्चे जो बहुत शांत रहते हैं, जिनको जितना बोल दिया उतना कर लिया, बेटा बैठ जाओ तो बैठ गए, बेटा वो काम कर दो तो कर दिया, ऐसे बच्चों को ये दवा बिल्कुल सूट नहीं करती है। जो कैमोमिला नाम की दवा है ये सिना नाम की दवा के साथ बहुत ज़्यादा कंपैरिजन में रहती है। कौन से केस में सिना देनी है, कौन से केस में कैमोमिला देनी है, वो जान लेते हैं। जो सिना नाम की दवा है वो भी बहुत ज़्यादा इरिटेटेड बच्चों को दिया जाता है, लेकिन वो बच्चे अपनी माँ के गोद में भी आकर के खुश नहीं रहते हैं, बहुत गुस्से वाले नहीं होते हैं, उनको गुस्सा नहीं आता जैसा कि कैमोमिला के बच्चे को आता है, लेकिन वो बच्चे हमेशा डिमांडिंग में रहते हैं। उनके पेट में कीड़ों की समस्या हो सकती है, न्यूट्रिशन की कमी हो सकती है, वो बहुत हंग्री होते हैं, बहुत ज़्यादा गुस्सा उनको नहीं आता, लेकिन भूख बहुत ज़्यादा लगती है। जो कैमोमिला के बच्चे होते हैं चिड़चिड़े रहते हैं, हमेशा डिमांडिंग होते हैं, माँ की गोद में बैठ गए तो सारी परेशानी उनकी शांत हो जाती है। सोना चाहते हैं लेकिन सो नहीं पाते हैं। ये बच्चे बार बार थोड़ी थोड़ी देर बाद हल्की हल्की नींद में रहते हैं, बार बार उठ जाते हैं। तो ड्यूरिंग द डेंटिशन अगर बच्चा अच्छे से सो भी नहीं पा रहा है, उसकी डाइजेशन भी अच्छी नहीं हो पा रही है, लूज मोशन भी उसको बार बार हो रहा है और अनडाइजेस्टेड फूड निकल रहा है, उस केस में ये दवा दी जाती है। तो होम्योपैथी की ये दवा जो कैमोमिला है ये बहुत इंपॉर्टेंट दवा है। और होम्योपैथी की दवाओं के साथ एक बहुत अच्छी चीज़ ये है कि अगर इनिशियली अगर आपने बच्चों को दे दिया तो उनके टेम्परामेंट को भी ये मैनेज करती है, ठीक करती है। क्योंकि अगर छोटे बच्चे अपने इसी टेम्परामेंट के साथ बड़े होते हैं, चिड़चिड़े वाले टेम्परामेंट से, गुस्से वाले टेम्परामेंट से, तो उनको आगे चल के बहुत तकलीफें हो सकती हैं। तो इनिशियली क्योंकि हम कई बार समझ लेते हैं कि बच्चे का स्वभाव ही ऐसा है, बच्चा गुस्सा रहता है, बच्चा हमेशा चिढ़ा हुआ रहता है, हमेशा ये मांगता रहता है, हमेशा वो मांगता रहता है, तो हमें उसका लगता है कि वो उसका ऐसा स्वभाव ही है। लेकिन उसका स्वभाव ऐसा है, लेकिन उसको बहुत हद तक मॉडिफाई किया जा सकता है, उसको बहुत ही सिविल किया जा सकता है।
और बहुत हद तक इस तरह से मैनेज किया जा सकता है कि अगर उसे कुछ कोई बात कर रहा है तो एटलीस्ट वो पोलाइट, पोलाइटली उसका आंसर कर पाए, थोड़ा सा आ, किसके साथ कैसा बिहेव करना है, लाइक अगर हमसे कोई बड़ा बात करे तो उसे हमें कैसे उसको रिप्लाई करना है, ये सारी पावर भी होम्योपैथिक मेडिसिन के साथ में होती है। होम्योपैथिक मेडिसिन के पास बहुत इंपॉर्टेंट पावर होती है, जो इनर्ट पावर होती है इन दवाइयों के साथ, क्योंकि ये एक हर्बल होम्योपैथिक मेडिसिन है, हर्बल एक्सट्रैक्ट है और बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा सूटेबल और बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित दवा है। तो ना सिर्फ ये सिम्टम जो हमने डिस्कस किए, बल्कि बच्चे के व्यवहार को भी बदलने की क्षमता इन दवाइयों में होती है। सिर्फ ये समझ करके ये बच्चे का व्यवहार है और ये नहीं बदला जा सकता, ये नहीं करना है। हम बच्चे को टेम्परामेंट को, इरिटेबल जो टेम्परामेंट होता है उसमें भी सुधार कर सकते हैं। तो दवाइयों की बात करते हैं। कैमोमिला को अगर जो भी सिम्टम्स के साथ आप दे रहे हैं उसको 200 पावर में आप दे सकते हैं। कैमोमिला 200 की एक डोज सुबह, एक डोज शाम को आपको देना है अगर ये सिम्टम्स मैच होते हैं। और ये दवा आप हफ्ते से 10 दिन तक दे सकते हैं, जैसा इंप्रूवमेंट होता है उसके साथ आगे मैनेज किया जा सकता है। अगर किसी भी समस्या के लिए आप मुझसे जूम या फ़ोन कंसल्टेशन बुक करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर 7017991940 पर व्हाट्सएप करके आप अपना स्लॉट खुद से बुक कर सकते हैं। कोई भी हेल्थ रिलेटेड डाउट्स हैं, कोई भी क्वेरीज हैं, आप मुझे कॉल बिफोर ऐप पे बात कर सकते हैं बिना कोई अपॉइंटमेंट लिए, जिसके डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। Wishing a very good health. Thanks watching.